हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बात करेंगे कुछ बेसिक्स थिंग्स के बारे में। तो चलिए देखते हैं। ASSETS, liability, capital, income, expense, debtors and creditors. अगर आपको इन चीज़ों में से किसी एक चीज़ के बारे में भी नहीं पता तो आप ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। आपको ज़रूर पता चलेगा कि ASSETS क्या होती हैं, liabilities, capital, income, expense, debtors और क्रेडिटर, ये होते कौन कौन है और क्या क्या होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम ASSETS से। ASSETS आर टेंजिबल और इनटेंजिबल थिंग्स। ASSETS जो हैं वो टेंजिबल और इनटेंजिबल थिंग्स हैं, चीज़ें हैं कोई। टेंजिबल चीज़ें वो सारी जिनको हम देख और छू सकते हैं, इनटेंजिबल चीज़ें जिनको हम देख और छू नहीं सकते। वो सारी चीज़ें जिनकी प्रेजेंट में और फ्यूचर में कोई वैल्यू हो। तो कंपनी में तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनकी प्रेजेंट में भी वैल्यू होती है और फ्यूचर में भी उसका यूज़ होता है। तो चलिए देखते हैं। Two types of assets, fixed और करंट। फिक्स्ड ASSETS वो सारी ASSETS जिनकी वैल्यू एक साल से ऊपर तक की है, यानी कि लंबे समय तक की है। जैसे कि कोई मशीन, हम उदाहरण के लिए मशीन लेते हैं। जब हम काम शुरू करते हैं अपना, तो हम मशीन एक ही बार खरीदते हैं और मशीन की जो वैल्यू है वो चार पाँच साल तक आराम से होती ही होती है। यानी कि हम अभी भी उसका यूज़ करेंगे और आने वाले चार पाँच सालों तक भी हम उसका यूज़ आराम से करेंगे ही करेंगे। वैसे ही फर्नीचर, जैसे हम कोई भी कंपनी शुरू करते हैं या कोई काम शुरू करते हैं तो हम फर्नीचर खरीदते हैं, तो फर्नीचर की तो वैल्यू आने वाले पाँच दस साल तक आराम से होती ही होती है। जैसे कि हम एक बार टेबल खरीदते हैं, चेयर्स खरीदते हैं, तो इनकी तो वैल्यू आराम से होती ही होती है पाँच से दस साल तक, चलते ही चलते हैं। और बिल्डिंग, जैसे कि बिल्डिंग एक बार बना दी हमने तो उसका तो यूज़ हम आने वाले पंद्रह बीस सालों तक करेंगे ही करेंगे। तो वो सारी चीज़ें जिनकी प्रेजेंट में भी वैल्यू है और फ्यूचर में भी वैल्यू होगी, जिनको हम फ्यूचर में भी यूज़ करेंगे, उसको हम फिक्स्ड ASSETS मानते हैं। और करंट ASSETS, करंट ASSETS वो सारी चीज़ें जिनको हम डे टू डे यूज़ करेंगे और जिनकी वैल्यू एक साल से कम तक की है। कैश, कैश जो है एक करंट एसेट है जिसको हम डे टू डे यूज़ करते हैं। अब हमने किसी को पैसे देने हैं, किसी से पैसे लेने हैं, तो कैश में जो है वो सारे उतार चढ़ाव होते रहते हैं, तो इसको हम करंट एसेट मानते हैं। कैश इक्विवेलेंट्स, कैश इक्विवेलेंट्स का मतलब जिन चीज़ों को हम कैश में इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं, उसको हम कैश इक्विवेलेंट्स बोलते हैं। उदाहरण के लिए शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट। मान लीजिए मैंने कोई इन्वेस्टमेंट करी है जिसका टाइम पीरियड जो है एक साल से कम तक का है, तो एक साल के अंदर अंदर तो वो कैश में इजीली कन्वर्ट हो जाएगी, इसलिए हम कैश इक्विवेलेंट्स को करंट एसेट मानते हैं। रिसीवेबल्स, मैंने कुछ पैसे लेने हैं, मैंने सामान बेचा है किसी को, मैंने उनको टाइम दे रखा है कि आप मेरे को पैसे जो है एक साल के अंदर अंदर दे दीजिएगा, तो ये मेरे को तो पैसे आने हैं ना किसी से, रिसीवेबल्स हैं, तो इसको भी हम करंट ASSETS मानते हैं। प्रीपेड एक्सपेंसेस, अब आप मान लीजिए कि मैंने कोई ऑफिस जो है वो रेंट पे लिया हुआ है, उसका मैंने रेंट जो है एक साल तक का एडवांस में ही पे कर दिया, तो मेरा तो खर्चा हो गया, मैंने एडवांस में ही खर्च कर दिए एक साल तक के पैसे, रेंट जो है मैंने एडवांस में ही पे कर दिया। तो अभी अप्रैल चल रहा है, तो आने वाले 11 महीनों तक तो मैं उसका इस्तेमाल करूँगा ही, क्योंकि मैंने रेंट दे रखा है। तो ये जो EXPENSE मेरा हो गया, ये प्रीपेड EXPENSE हुआ और मेरी करंट एसेट बन गई, क्योंकि एक साल तक का जो मैंने रेंट पे कर रखा है, अभी अप्रैल चल रहा है, तो आने वाले 11 महीनों तक भी मैं इसका इस्तेमाल करूँगा, इसलिए इसको भी हम करंट एसेट मानते हैं। अब हम बात करते हैं LIABILITY के बारे में। LIABILITY is debt money, जो पैसा आपको किसी दूसरे पार्टी को देना होता है उसे LIABILITIEZ कहा जाता है। किसी भी कंपनी के द्वारा किसी अन्य कंपनी को दिए जाने वाली राशि को LIABILITIEZ बोलते हैं। दो तरह की LIABILITIEZ होती हैं, non current liabilities and current liabilities. सबसे पहले हम बात करेंगे नॉन करंट LIABILITIEZ के बारे में। नॉन करंट LIABILITIEZ वैसे LIABILITIEZ होते हैं जिसे हमें एक फाइनेंशियल ईयर या उससे अधिक समयों के बाद चुकाना होता है। मतलब कि वैसा LIABILITIEZ जिसे हमें लंबे समय के बाद चुकाना है, उसको हम नॉन करंट LIABILITY बोलते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि मैंने ऑफिस में लोन ले रखा है मेंटेनेंस कराने के लिए, तो उस लोन को चुकाने के लिए मुझे दो या तीन साल का टाइम मिला है, तो इस लोन को चुकाने के लिए मेरे पास दो तीन साल का समय है, यानी कि इसको मैं एक फाइनेंशियल ईयर से बाद चुकाऊँगा, तो इसलिए मैं इसको बोलूँगा नॉन करंट LIABILITY.
करंट LIABILITY करंट LIABILITIES वैसे LIABILITIES को कहा जाता है जिसे हमें एक सीमित समय में, यानी कि शॉर्ट टाइम में चुकाना पड़ता है। इसलिए इसे शॉर्ट टर्म LIABILITIES भी कहा जाता है। अगर हम सिंपल शब्दों में बात करें, जिस लोन को हमें एक फाइनेंशियल ईयर या उससे भी कम समय में चुकाना पड़ता है, उसे हम करंट LIABILITIES बोलते हैं। अब हम बात करेंगे CAPITAL के बारे में। In its simplest form the fund brought in to start a business by the owners of company. It is an investment by the proprietor or partner in the business. तो मैंने बात की है कि जो पैसा इन्वेस्ट किया होगा किसी प्रोप्राइटर ने या पार्टनर ने हमारे बिजनेस में, उसको हम CAPITAL बोलते हैं। तो CAPITAL जो है वो किसी भी फॉर्म में हो सकती है, यानी कि वो हमारा जो पार्टनर है या कोई ओनर है वो पैसे भी दे सकता है और कोई एसेट भी दे सकता है। मतलब कि वो CAPITAL की फॉर्म में हमें दस लाख रुपए भी दे सकता है और एसेट के फॉर्म में कोई मशीन या फर्नीचर या कोई बिल्डिंग भी दे सकता है। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि बिजनेस की सेपरेट एंटिटी होती है, तो उसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। अभी तो आप CAPITAL के बारे में जान लो कि क्या होती है। तो CAPITAL होती है जो पैसा हमारे ओनर ने या हमें हमारे पार्टनर ने दिया होगा बिजनेस को चलाने के लिए, उसको हम CAPITAL मानते हैं। INCOME, जो पैसा हम दूसरों को गुड्स प्रोवाइड करके और सर्विसेज प्रोवाइड करके प्राप्त करेंगे उसको हम INCOME बोलते हैं। सिंपल, कोई सोचने वाली बात ही नहीं है इसमें। तो INCOME क्या होती है जी? प्रॉफिट पैसा जो हमें आया उसको हम INCOME मानते हैं। Expense, an amount of money that a person or business spend. खर्चे, खर्चे को हम EXPENSE बोलते हैं। तो हमारी कंपनी में तो बहुत सारे खर्चे होते हैं। मान लीजिए मैंने चाय पी ली, एक साल भर का चाय का खर्चा आ गया मेरा हज़ार रुपये। फिर मैंने रेंट पे कर दिए, और भी बहुत सारे खर्चे स्टेशनरी के आगे, अभी मैं गिनवाने बैठूँ तो बहुत सारे हो जाएंगे। इसलिए हम EXPENSE को एक बोलते हैं खर्चा, जो हमारी कंपनी में खर्चा हुआ है। और डेटर्स और क्रेडिटर्स, जब हम किसी को सामान बेचेंगे, चाहे वो उधार पे हो चाहे कैश पे हो, जिस बंदे को हम सामान बेचेंगे उसको हम डेटर बोलते हैं, सिंपल। और जिससे हम सामान खरीदेंगे, चाहे उधार पे चाहे पैसे देकर, उसको हम क्रेडिटर बोलते हैं। यानी कि जिसको हम सामान बेचेंगे वो डेटर और जिससे खरीदेंगे वो क्रेडिटर। आशा करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको आसानी से सारी चीज़ों के बारे में पता चल चुका होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे concept of accounting. Thank you.